हम हैं सरकारी मास्टर, सब लोग हमको गरियाता है कि भाई ये पढ़ाता नहीं है। तो हम क्यों नहीं पढ़ाते हैं ये बात पर कोई नहीं गौर करता है। हमारा जो प्रॉब्लम है, हमारा जो जिस कारण से हम नहीं पढ़ाते, इस पर कोई फोकस नहीं करता है। खाली कहता है कि रे ये हरामखोर है, ये खाली पैसा उठाता है और काम धंधा नहीं करता है। बहुत गरियाता है लोग, लेकिन हम क्यों नहीं पढ़ाते हैं इस पर ध्यान देने का कोशिश नहीं करता। तो हम आप लोग को बता रहे हैं कि आखिर भैया ऐसा क्या कारण है कि हम लोग नहीं पढ़ाते हैं। कारण ये है, कारण ये है कि एगो तो हम खुद अपने ज़्यादा पढ़ल लिखल नहीं है, हम्म, केहू नहीं ले दे के चीट उट करके हम पास हुए थे। बिहार में तो खूब चीट चलता है, तो हमरो चीट का फायदा उठाया, हम पास हो गए। आ ये मास्टरी जब नहीं था उसके पहले हम भैंसी चराते थे, बकरी चराते थे, गाय वाय पोसले उसले थे। अब बताइए, हम तो शुरुए के हैं चरवाहा, हम तो कोई काम धंधा चराने वाला किए, पढ़ाई से तो हमारा कोनो मतलब था नहीं, केहू चीट उट करके पास किए थे। हाँ, ये बहाली जब निकला तो जो मुखियाइन थी, तो मुखियाइन ने कहा कि आप दो लाख रुपया दीजिएगा, हमको एगो झुमका दीजिएगा तो हम आपका कर देंगे, शिक्षक बहाली में हमको पैसा मांगा गया, हम आपको शिक्षक बना देंगे। तो हम खेत गिरवी रह के दो लाख रुपया दिए और हम अपना अपना मेहरारू के झुमका हम मुखियाइन को जब पहनाए तो अब जाके हमको इस मास्टरी का नौकरी मिला। तो अब हमको तो अंदर में कुछ आता नहीं है, खोखला है, और ज्ञानवान तो है नहीं, और घूस दे के हमारा बहाली हुआ है। तो बताइए हम कैसे पढ़ाएंगे, जब हमको खुदे नहीं आता है तो कैसे पढ़ाएंगे। थोड़ा बहुत गड़बड़ाता है, अंग्रेजी में तो उतना बुझेबे नहीं करता है। तो ये हमारा प्रॉब्लम है कि अगर हम चाहे भी पढ़ाना ना तो भाई हम पढ़ा नहीं सकते हैं। पहला बात तो ये। दूसरा बात है, सरकार हम लोग को तरह तरह के काम में अझुरा देता है। कबो कहेगा मुर्गी गिनो, बकरी गिनो, जनगणना मतगणना, ये सब उलूल जुलूल काम जो हम लोग को नहीं करना चाहिए, हम लोग को तो पढ़ाने का काम मिलना चाहिए, वो सब काम में फंसा देता है। अब बताइए वो सब काम में फंस जाएंगे तो हम कब पढ़ाएंगे और कैसे पढ़ाएंगे? सोचिए इस बात पर, आप लोग सोचिए। हम लोग का दुख तकलीफ खाली गरियाइए मत कि नहीं पढ़ाते, हम लोग का तकलीफ समझिए। ऊपर से इतना राशन पानी आता है, स्कूल ड्रेस का पैसा, अटर पटर पैसा आता है, तो उसमें से भी हम लोग चाहते हैं कि भाई तनख्वाह तो तीस हज़ार चालीस हज़ार है फिलहाल, तो काहे नहीं उसमें से कुछ घापला करके हम लोग ले ले। तो घापला करने में भी तो टाइम लगता है, दिमाग लगता है, तो हम लोग उसमें अझुरा जाते हैं, जिसके वजह से हम लोग नहीं पढ़ाते हैं। तो ये सब हम लोग का मजबूरी है। आप जानते हैं हम लोग का दुख कोई समझेगा। एक बार हम लोग को काम सरकार ने थमा दिया था स्वच्छता अभियान वाला कि भाई कहीं कोई लेटरिन वोटरिंग करेगा तो वहाँ आप लोग सीटी बजाइएगा, ताली मारिएगा। अब क्या करें, नौकरी के चक्कर में हम ये काम किए, आ लेटरिन कर रहा था जाके हम वहीं सीटी मार दिए, ताली बजा दिए। अब तो इतना मारा लोग, इतना मारा लोग कि मत पूछिए। और कुछ तो अंडरग्राउंड जगह पर भी मारा जो हम आपको कह भी नहीं सकते हैं। अब बताइए, ये तो हम लोग का हाल है, हम लोग का मजबूरी कोई समझता नहीं है। हाँ, लेकिन एक काम बहुत बढ़िया हम लोग को दिए हैं, वो काम है दारू पकड़े वाला। दारू पकड़े वाला काम वो हमको बहुत पसंद है, क्या है कि हम एक नंबर के दारूबाज हैं। तो पहले क्या करते हैं, पकड़ते हैं। हमको सब आडा मालूम है कि कहाँ कहाँ दारू बेचाता है, तारी दारू, नशा, गांजा, भांग कहाँ मिलता है। कि हम क्या कि हम सरकारी मास्टर है, सब हमको मालूम है, क्योंकि हम ज़्यादातर हम वहीं आप पीते खाते हैं, हम भी भाई खाने पीने वाले घर से हैं, तो वहीं पर मिलते हैं। तो हमको सारा आडा मतलब जाके हम पकड़ लेते हैं। और जब पकड़ लेंगे दरुआ तो कहेगा मास्टर साहब छोड़ देवल जाओ, मास्टर साहब छोड़ देवल जाओ, तो हम कहते हैं छोड़ देंगे, लेकिन हमको दारू पिलाना पड़ेगा। तो हम फ्री में ही जो नीतीश कुमार जी व्यवस्था कर दिए हैं कि हम दारू पकड़े या फ्री में जो हमको दारू पिलाया पिए, तो इसके लिए नीतीश कुमार जी का बहुत बहुत धन्यवाद है। तो हम लोग खूब दारू पकड़ते हैं, अब डरवा डरवा के फ्री में दारू पीते हैं, दारू को हम लोग को पैसा नहीं लगता है। और ऊपर से तो कोनो कोनो बड़का पार्टी है तो पैसा दे देता है कि मास्टर साहब बात यहीं दबा दीजिए, आगे नहीं फैलेगा। हाँ, तो ये वो काम हम लोग को ठीक दिए हैं। तो यही सब कुछ समस्या है, कुछ प्रॉब्लम है जिसके वजह से हम लोग नहीं पढ़ाते हैं। तो खाली गरियाइए मत, इस बात पर भी गौर कीजिए कि भाई क्या मजबूरी हम लोग का है और क्यों नहीं पढ़ाते हैं। खाली गरियाने से काम नहीं चलेगा, हम लोग को समस्या समझिए, मजबूरी समझिए। और सरकारी नौकरी है, यहाँ पर हम लोग बैठ के पैसा नहीं लेंगे तो सरकारी नौकरी करने से क्या फायदा। यही सब कुछ समस्या है, इस पर गौर कीजिए। गाली देने से थोड़े होगा, हमारा प्रॉब्लम समझिए। तो अब यही कारण है कि हम लोग नहीं पढ़ाते हैं। उम्मीद है कि आप लोग बात समझ ही गए होंगे कि भाई हम क्यों नहीं पढ़ा रहे हैं। ये हम लोग को पूरा, हमारा बात पूरा यकीन है कि आप हमारा दुख तकलीफ समझ गए होंगे।